नमो समय साराय स्वान भुत्या चकासते चित्सु भावाय भावाय सर्व भावांतर छिदे वन्दित्तु सव सिध्थे दुमचल्मनोगमं गदिंपत्ते वोच्छामि समय पावुड मिडमो सुद केवली घणिदम वीतरादम जिनम्नस्वा ज्याना जंदें कर्णम गदम प्रच्छे दमई सारचे प्रच्छिन साथ परिशन्दित्तु समय सारजी गृंधा दिराज पेज नमब रसी गठा नमब रिक तीस जो इंदिये जिनित्ता नान सहावादियम नदियादं सम्धल जिनित्ते वरंति इनिच दासावु कर इंदिये ज्यान वावरु अधिक जाने आत्मे को निच्चे विजे इसाथ परिशन्द बाते जितें दिये उन्ही को दसलक्षन मापर्वर की दिवस्व में आए उत्तम सक्थ धर्म का पवित्र दिवस उत्तम सक्थ धर्म क्या है? नो करम, द्रव करम, भाव करम हैं परियाए हैं, गुनभेद हैं मुराग देस हैं, फुन पाप के भाव हैं ये सत्त है लेकिन ये मेरा आस्रयोग सरूप नहीं है बलकि नो द्रव भाव करम तो मेरे? नहीं है ये वाव परम सत्त है दो चीज़े हुई ये हैं, ये सत्त है लेकिन ये मेरे सरूप नहीं है ये परम सत्त है ऐसे परम सत्त को जानना समय ग्यान मानना समय दर्सन और ऐसे ग्यान और मिश्वाश पूरवक इन परद्रव्यों में रागदेश नहीं हो ना ये वीतरागता ये उत्तम सत्त धर्म बाद समझ में आये? उत्तम सत्त धर्म समझ में आया? क्योंकि धर्म की व्याख्या दो तरह से इनवाड़ी में एक वस्तु के सुभाव को धर्म कहते हैं तो मैं जीव वस्तु हूँ तो मेरा सुभाव है ग्यान तो वो धर्म है सदकाल है वो जीव धर्मी और ग्यान धर्म ये सदकाल है अब जिनवाड़ी में कहा वीत राक्ता धर्म है कहा वीत राक्ता जैन सासर वीत राक्ता धर्म तो ये वीत राक्ता धर्म कैसे प्रगट होता है ऐसा भी आप लिख सकते हैं कि ज्ञान सदा रहने वाला धर्म है और वीतरागता नया प्रगट होने वाला धर्म है। कि लिए हुआ ? तो जो छमा मार्दवार्जव सौच सत्त सेयम तक त्याग आकिंतिन ब्रमचर है ये ज्ञान सुभावी आत्मा के आस्रे से प्रगट होने वाले धर्म है और एक वीतराग पर्णती का नाम है छमा मार्दवार्जव है ये अलग नहीं है कुछ बिविन अपेक छाओं से इनका काम पढ़ता है प्रिसंग विप्रीत हुआ इसने क्रोध नहीं किया ये छमा चक्रवर्ती बंदना कर रहे थे संयों गुरे थे और तो भी इसकी परणती में गमंड नहीं आया दीनता नहीं आई मार्दवार्जव पासंज आई लेकिन ये जो कहे जा रहा है छमा मार्दव ये क्या है कि वो अपने सरूप में इतना संदुस्थ है कि उसे परोर पढ़या उसे कोई रागदेशी निल फलक ही नहीं पढ़दा उसी को कभी छमा कहेंगे कभी मार्दव कहेंगे कभी आर्जव कहेंगे क्लियर हुआ धरम कितने है एक वीतरागता आज कौन से धरम का दि किया कह वर अक्तम सित्धधरम नास्ती से बताये था है अपन सीधे । अभी पकड़ रहे है जो मुरा राग देश है ये है ये आसरफ बंतत है ये मेरी ही परयाय है विशेश, ये सत्थ है लेकन ये मेरे स्रूप नहीं है, ये परमसत्थ है, और ये मेरा को सुदार नहीं करते ऐसा जानकर इनसे रागवेश नहीं होना ये उत्तम सत्त धर्म के लिए लुगा तीन चीज सत्त परम सत्त और उत्तम सत्त धर्म बस सुझ जाई अभी संसार अवस्था है ये सत्त है लेकिन मेरे ग्यायक में संसार नहीं है ये परम सत्त है और ऐसा जानकर संसार से कोई टेंसन नहीं ये उत्तम सत्त धर्म है समझ गाया नास्ती से अब अस्ती से करो मैं तो ज्यायक हूँ ये परम सत्त है न ज्यायक परम परार अब ऐसे आत्मा का ज्यान विश्वास और आत्मा का आन्द है क्या कहा अस्ती से मैं ज्यायक हूँ परिपोड हूँ रभू हूँ ऐसा ज्यान विश्वास ये उत्तम और उसका आन्द आत्मा का आन्द ये उत्तम सत्त धर्म अस्ती से हो ये बरावर संचेत में चर्चा की है आईए 81 नंबर पेज पर ताथ पर वरत्ति हिंदी ठीका अब दे अब यदि दे के गुणों का इस्तवन करने से निश्चे इस्तुती नहीं होती तो निश्चे इस्तुती कैसे होती है ऐसे होती है जैसे भी बताईए 10 मिट जो चर्चा की लग भब जो 7 मिट ऐसे होती है के लिए रोगए? सत्य सरूफ जानकर सत्य सरूफ जानकर सत्य का आनंद ऐसे निश्चे इस्तुती होती है सत्य के आदंद का नाम है निश्चे इस्तुती और असत्य के टेंसन का नाम है अधर्म विलाधना समझ में आया असत्य का टेंसन संयोग शरीर करम कसाय मेरे आत्म सुभाव में नहीं है इसलिए वो कहते है असक, शक्कर में खटास नहीं है, खारापन नहीं है, इसलिए वो कैसे हो गए, असक, लेकिन तुम शक्कर के दाम पर खारेपन और खटास का टेंसन करो, यह अधरम है, और धरम क्या है, शक्कर के सुवाव को जानना, मानना, और मिठास का आनल होना, यह तो मीठी है, यह उत् निष्चे स्तुती, निष्चे पूजा, निष्चे छमा, निष्चे ब्रह्मचर, शब्द बेद है, नाम बेद है, बात है, यह कई है, पूजा को, इस्तुती को, आरादना को, साधना को, छमा को, मार्दप को, ब्रह्मचर को, ब्रह्मचर किसे का, ब्रह्म की आनन्द को, तो ब्रम्म मतलब ग्यायक, ग्यायक का आनन्द वो ब्रम्म चर्थ, ये ज्यायक का सत्य सरूपी ज्यायक का आनन्द वो उत्तम सत्य धर्म, इस चर्च अपने कर लिये लिए, पहले. ऐसा पूछे जाने पर उत्तर देते हैं कि द्रवेंद्रियां, द्रवेंद्रियां, भावेंद्रियां और पंचेद्री के बिसियों को स्वय संबेदन लक्षण रूप भेद विज्ञान से जीत कर वो ही शक्कर का लक्षण मिठास तो अपना लक्षण क्या है ग्यान, इस ग्यान लक्षण को जानकर ग्यायक पर पहुँचे और अपना आनन, इसका नाम है स्वय संबेदन लक्षण रूप भेद विज्ञान ग्यान स्वरूपी आत्मा को जानकर और उसका आनन होना ये ये भेद विज्ञान पूरवक उसका फल दो बात है यह भी विज्ञान, कारण और उसका आनन्दु अ वस्तु का यह उसका क्या हो गया? प्फल हो गया तो के ऐसे जानो आत्मा को, सुनो जैसे पत्पराया प्रोचरम सुनते हैं कोरी पंड़ता ही नहीं, छपसम्यान वाला नहीं, चिंतन अकेला वाला नहीं बरावर कैसे जानो? अनुभव से, अनुभव का मतलब यान जैसी वस्तु है बरावर वैसा निर्णे करे और मस्त रहे यह एक अनुभव, कारण अनुभव, और जब निर्विकल अनुभूती प्रक्टेगी वो कार्य अनुभव किलियर हुआ? 312 नंबर का पेच पढ़ना मुक्षमा पका सका, कल रात में कहा था, कल रात की चर्चे सुन लेना, अलग तरह की है एकदम, कलस नंबर 150, आचार के रहे हैं, तू भूगों को भूग, चिंता मत कर, क्योंकि उससे तो यह कुछ नहीं होता, यह चर्चा थी यह सी, भूग भी नंबर जरा के कारणी, कल की चर्चा, या तो आर या पार, पच गई तो मोक्ष और नहीं पची तो नहीं पची तो नहीं हो गई, स्वामी जी कहते थे, कि अध्यात्यों की चर्चा कच्छा पा रहा है, तो में रोग हुआ है, वा तुम खाओ से, यदि पच जाए, तो रोम से कोड फूटेगा, कोई आवास आओंगे, लिष्या आवास हो गया, वास बैवारा वास, कैसा है, इस ग्यान सवाव की निवंदकार यदी, दो-तीन दिन में आएगा आपके पास, इसका अंतिन पेश पढ़ना बहुत मेहत्पूर आएगा, अभी तो वो लिखा जा र स्वय सम्वेदन लच्छनू भेर विज्ञान से, भेर विज्ञान से जीत कर, जो इस सुद्धात्मा को क्या करता है, अनुभव करता है, इदर देखो, आपने शक्कर का अनुभव किया, वो मीठी है, परावर, देखो, जब हम जड़ बस्तू को भी जानते हैं, अनुभव हो सकता है, तो ज्ञान में स्वय ज्यायत का अनुभव नहीं हो सकता, शक्कर कैसी होती है, मीठी, तो आत्मा कैसा है, फरका करता भोगता, शरीर वाला, जनमने मरने वाला, सुलो, अकरता भोगता है, अभिनासी है, ऐसा जानना ही आत्मा का अनुभव है, सब्सका तुम तो कल्लू हो, नहीं है, अब क्रोध नहीं हुगा, उत्तम छमा, आस सोज़ में आई, अब दुकान मुकान, गाड़ी वंगले बढ़ते जारा है, बढ़ते जारा है, अम्मानी से भी जादा हो गए, और तो भी घमंड नहीं, उत्तम आर्द धर्म, क्यों, प्रियायों का पर्द रव्यों का मेरे में, इसके छोटे बड़ा नहीं होता, उत्तम मार्द परनती ये कही है, अलग-अलग प्रसंगों में उसके, नाम अलग-अलग है, किस पूर्वख हुआ, सुद्धात मा को अनुभव, अनुभव मतलब लिख लो, भली वाती उसका ज्यान होना, क्य अज्यान वाव है, मीटी ली होती है, अज्यान के तीन गुण, बता है पहले, कौन गुण से तीन गुण, संसे बिपर्याय अनध्यव साय, किसके है ये, थ्री क्वालिटी आफ इग्नोरेंस, वैब भवाई, अज्यान के कितने गुण है, तीन, संसे किसे कहते है, वस्तू क तो हमें सही ग्यान नहीं है तो ऐसा है कि ऐसा है दो कोटी स्पर्स करने वाला ग्यान मैं शरीर हूं की आत्मा हूं मैं करता हूं की ये करता हूं ये क्या है ये संसर किसमें होता है ये अग्यान में दूसरा दिपरे है मैं तो शरीर हूं काला गोरा हूँ आगे पुरुस है पीछे महला है क्या है ये विपरेय विपरीद ग्यान मैं तो रागी हूँ तो को पृतक्ष राग है रागी हूँ सुन परेया में पृतक्ष ग्यान नहीं है तो तेरे मुँझे आज तक मतलब ज्ञान में अनाधी कास्याथ तक मैं ज्ञान हूँ ऐसा अजरन नहीं किये तुने जो सदा रहता है बस्तु सुभाव धरम और जो मिठने वाले अधरम है बदलने वाले तूनका तो बिश्वात और सरुप ज्ञान में लेता है गल्दी कित्ती बड़ी है तू सत्त को तो देखता है परम सत्त को नहीं देखता यही असत्त है क्या कहाँ मोर आग देश है परियाय में विसेश परियाय यह सत्त है लेकिन बहाँ पर ज्ञान और ज्याय कि भी तो है यह परम सत्त है तू मिटने वालों का तो विश्वास करता है मिटने वाली दुनिया का विश्वास करता है वो कबाली में गाई है वो मुसल्मानों ने मिटने वाली दुनिया का एतवार करता है क्या समझ के तू इनसे प्यार करता है याद आ गई? कब्बाली आ रहा है कि नहीं आई चड़ता सूरज धीरे धीरे भूता है डल जाएगा उसमें पूरी वेराग भावना ही लिखी है उस कब्बाली में तेरे चाहने वाले तुझको ले जाएंगे बेतव किनारे अपने हातों से आग लगा देंगे अधना हो या आला हो सबको लोट जाना है मुफल से पयम क्या है वो कब्र ही ठेकाना है बास सुझ मैं रही है ये तो ब्ये गा रहा है मारा भावनाने तसरेंग मुसंवान नहीं गा रहा है जब गया था दुनिया से क्या है पहले सिकंदर के हौसले तो आली थे जब गया था दुनिया से दोनों हाथ खाली थे मुमुक्चु जैंसा आप सब लेके जाएंगे वो मुसर्मान सिकंदर था पारस मैं से वी और पता नहीं काय काय से वी सब जितना कमा रहे है समय सक्ति ज्यान अपना गवा रहे है श्रीमान जी ने लिखा है आज का भूलन तेरे पास हो तो कल की चिंता में स्वाध्या पूजा मत छोड़ना कमाना है नहीं छोड़ना मत पूत सपूत तो क्यो धन संच है पूत कपूत तो इस नीदियों में लिखा है सोगानी जी कोल गाता में उनने अपने परिवार से कह लिया हमें तो तुम बस ऐसी रोटी दे देना दाल और हमसे कुछ मेंद गोलना गंदी वह ऐसा बोले तो जैसे गाय कुट्ते को दे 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 है सांदवाई साब समझ आ रहे है क्या समझ में आ रहे हैं बताओ अपने समय सकती ज्ञान को पूरी ताकत से लिख लो दर्सत पूयन पाट में मत लगाओ तक तुम नड़े चिंतन में भीद भी ज्ञान में लगाओ प्रोचन सुनने में लगाओ दोनों टाइम दो घंटे अपने लिए और बाइस घंटे पर के लिए चोवीश घंटे अपने में नहीं पूरी समय सकती ज्ञान पहले अनादी काल से जो काम नहीं हुआ अपर अमसक्त को नहीं जाना इसको जान ने ले और ये इन बार ज्ञान में आ गया वो तो सवता तो नहीं भी चल रहा है लेकिन वो मार्ग बदल जाएगा जिसा बदलने की बात है रास्ते दो नहीं है रास्ता तो यह कही है जिसा का अंतर है स्रद्धान गया राचरण तो हो जी रहे है बस जिसा लग है के लिए रोगया जो सुद्धात्मा को अनवब करता है जो कौन ग्यान की सर्या है जाती मठोगना जेवे नहीं ज्ञान मैं करता है मैं कौन हूँ परम सत्य तत्व हुँँए मोराज देश छणिक सत्य है मम्मी पापा छणिक सत्य है भिन्न सत्य है मोराज देश विभाव रूप सत्य है और ज्यान लक्षण रूप सत्य है लेकिन ज्यायत परम सत्य है स्वाज आईस उत्तम सत्य धरम की चर्चा एक सत्य, एक परम सत्य, और परम सत्य को जानका जो आनन्द हुआ, तो उत्तम सत्य दर्म, पर दीक, उत्तम सत्य दर्म की व्याख्या, ज्यायक का ज्यान, ज्यायक का विश्वास, और ज्यायक की सत्य सरुप को जानका ज्यायक का आनन्द, सत्यानन्द, ज्यायक का ज्यायक का दूसरी भासा मझें तो अभिनासि हूं ऐसा घ्ञान अभिनासि हूं ऐसा विश्वास और निर्भय पर्ञति होना ये उत्तम सत्तधर्म है नूट कर लेना व्याक्षा मिलती नहीं सत्तधर्म की सत्त्तधर्म मतला उत्तम शब्द किसकी सत्कारता सुचग है सम्मे जिर्शन सम्मे कियां किसका नाव है कर सुब बताए था ग्यायक हुएसा ग्यार विश्वास और उस पूर्वग ग्यायक का आनद पर और पर याइसी राख दे सुनी होना वो नास थी उत्तम सत्त ठीक है एसा जो जीव है आगे देखो आगे देखो ग्रंद देखो एसा जो जीव है वह जिन है लिखा है सबसे नीचे सेकेंड लास्ट पंक्ती क्या लिखा है कौन जिन है उत्तम सत्त का धारी है वो जिन है मोराग देख जिन नहीं है खाना भी न जिन नहीं है तक तुचिंतन वो निरने भी जिन नहीं है यह जिन है अलादीन का चिराग लिख लो ग्यायक भी जिन नहीं है क्या कहा अध्यादीन का जिन नहीं है जिस ग्यान ने में ग्यायक हूं ऐसा ग्यान किया स्रद्धान हुआ और ग्यायक का अनन हुआ यह परणतियों को जिन कहते है क्या कहा भरत जी घर मेरी वेरागी भरत जी मतलब कौन उस स्रद्धा ग्यान चाहिट की परियाए भरत जी मतलब ग्यान स्रद्धा चाहिट की परियाए स्रद्धावान विवेगवान किरियावान स्राबक का लक्षन है न च्छान बेच्जा दानियों मेरी नहीं के लिए ये स्रद्दा और ज्ञान भी ऐसे ही और उसके बल पे आनन्द है च्छान बेच्जा दानियों का गमंड नहीं है गमंड नहीं है और दूसरा वाग के लिखो वे हैं तो दीनता भी नहीं है ये फस गए च्छान में यार हे भगवान कप छूटेंगी रोना भी नहीं है दीनता भी नहीं है हमारे साथ के गड़बड चल रही है ये फसे हैं भूगों में दुकान में खाओ कमाओ यह दीन था, यह पिर छूड़ रहे थोड़े तो अमंड, इमान कसा है दोनों गलबड है अज्यानी परकेई वल पे करम समझता है परकेई वल पे धर्म समझता है क्या कहा तत्व अंद्रिने के भाव में परकेई वल पे धर्म और परकेई वल पे ही अधर्म लिख लो नपरकेई वल पर अधर्म होता लद्हर्म होता ग्यायक को भूलने पर अधर्म है और ग्यायक को जानने पर निस्वरल व्याक्या जादू सहुजना आ रहा है मम्दी पापा है की नहीं तुम कालियों की को रे इसकुल जाके की नहीं जाते कितने साल के होगे कम मरोगे तो चिंता है की नहीं कोरोना वाइरस की अब ये बोल रहा है आपको इसका भावासन चाहिए क्या कहा बात पूरी सकते है वो लेकिन अपने ज्यान में ऐसी फीलिंग लिख लो भावासन का नाम जेन धरम है भासन का नाम नहीं अस्तना पूर में दे दी हमने भासन सपोले में ताली बढ़ा दी इसका नाम नहीं किसका नाम भावासन का नाम जेन धरम है और क्या भावासन जित्मी चीजे से ने बोली वो भावासन मेरे मित नहीं, प्रोचनकार नहीं, चिंतक नहीं, जानने वाला भी नहीं कौन हूं है? जाननहार और जाननहार कहना शब्द है, आएगा वो भी लेकिन ऐसा ही हूं है जाननहार ही हूं और जाननहार कैसा है? काला नहीं, गौरा नहीं, बगवान आत्मा जन्मा नहीं, मता नहीं, बगवान आत्मा ये जाननहार का भजन भजन है कि नहीं, पूरे स्यकणों मेरा सहर जीवन कोन नहीं लिखा है? कोन नहीं लिखा है? मेरा सहथ जीवन कुम ने लिखा है अब देखो स्वरूप है मेरा सहथ जीवन पंडी इस साम ने उसको जिन्वाणी के अड़ा से लिख दिया अहो उत्पाद दें मेरे पेच्छ रुप जीवन हमारा है लिख दिया उसे रचना से ज्ञान में ये दिख जाए सफ़ जनम अब पाट पढ़ना तो उसमें जाननार का आपको सरूप मिलेगा ये बताना है क्या मिलेगा सरूप मिलेगा क्या सरूप मिलेगा कि ये बाहे जीवन मेरा नहीं है मेरा जीवन तो अनादी अनन्त है अनन्त गुणवई है उच्पान वैसे निर्पेच है लिख लो मैं रागी द्रसी तो नहीं होता लेकिन मैं जिन भी नहीं होता क्या गहा क्या गहा क्या गहा जिन भी नहीं होता जिन होती है विसेश पर्याएं स्रद्ध यांचारेत रिखी और मैं कौन हूँ मैं वो अला उद्दीन का चिराग हूँ चिराग हूँ मैं दूआ है उनकी कोई बद्दूआ नहीं लगती मेरे चिराग जले तो हवा नहीं लगती क्या कहां दूआ है उनकी कोई बद्दूआ नहीं लगती मेरे चिराग जले तो हवा नहीं लगती तो कभी बुझता कम नहीं होती चेतन जोती सब पढ़ चों के ऊपर विस्व के ऊपर तो हुआ है सयोग शरीर कर्म कसाय की ये ठंदी गरम हवा है ये सीत लेहर और लू ये मुझे छूटी नहीं है ऐसा चिराग हुँए ऐसा ज्यान दीपक हुँए अखंड जोती जोतिरा दित कौन हुए जोतिरा दित हुए वह जिन है जो ऐसा जान है वो जिन है जितेंदरी है कौन हो गया कौन हो गया आज बस अंतिमेश आज गाता की चर्चा है कौन है जितेंदरी जितेंदरी मतलब तीन इंदरियों को अपना सरूप नहीं जानता अतिंदरी सुभा हुम ऐसा जानता है कौन हो गया जितेंदरी जितेंदरी है कितने परकार की तीन कौन कौन से इतीनों मैं नहीं ऐसा जानने वाला ज्यान कौन हो गया जितेंदरी हो गया वस्तु तो पहले से जितेंदरी थी जितेंदरी मतलब इंदरियों से रहित थी जितेंदरी ना कहो तो कैसी थी ग्यायक कैसा है अतिंदरी महाफधाद अलिंगर्ण के बीस बोल पढ़ना सब जगे बूई लिखाये मैं अगया सरूपी परसे कुछ भी परपढ़नती से पढ़ना पढ़ना इसका नाम है जितेंदरी क्या कहा क्या परवासा बोली जितेंदरी की अतिंदरी आत्मा हुं ऐसा जानकर अतिंदरी आनन्द होना ये जितेंदरी पना है अपंडी साब कह रहा है मेरा से जीवन में विनाशी बाह जीवन की आज ममतात जी जूटी बुलो एक साथ विनाशी बाह जीवन की आज ममतात जी जूटी बुलो जाविया घर पर देली एक दो पाठ करो आदर नी भाई साब तो अभी दस लक्षन चल रहे हैं सागर में सच्चा जन पढ़ा रहे हैं पढ़ा रहे हैं एक टाइम नियम साजी है सच्चा जन पढ़ा है रिचना है अदबुत हैं अम्रित के प्यालें अंडी साथ की एक गलचना घर में डेली एक दो पाठ करो कौन-कौन करेंगे हाथ कड़े करो डेली एक दो पाठ मम्मी पापा सब बैठ के बच्चे डेली एक दो पाठ हाथ कड़े करो अच्छे साब देख लें कौन कौन करेंगे बहुत बढ़ी आफ मत करो किसी पढ़नती है हम नहीं हाथ उठाएंगे हम नहीं करेंगे अपने पास रखी है भी जिनके पास पुस्तक नहीं हो अलर्णी बिनुद वही साब के पास चिनमे जूलेट्स पर जाकर ले लेना यह नहीं आएगी नहीं जाकर लेना गर्द होने चाहिए बहुत मिल गया फिरी का माल अब टेक्स लगेगा आने जाने का पेटो ने सब्हे ज्यान लगेगा जितेंदरी की परिभासा विनाजी वाय जीवन की आज ममता तरी जुटी रहे चाहे अभी जाहे ज्यान जीवन प्रोचन सुने वे ना वो पाठ भी कोरे हो जाएंगे क्या करा पढ़ लो इस प्रकार यह पहली मिश्चे इस्तुती है पहली मिश्चे इस्तुती हुई पेज पल्टो पूरी टीकर कर दें इसकी आज क्योंकि जैसे नाचार फिती का अलगवक अमरिचिंदाचार देप का ही छाया है पूरी वो जो द्रवेंद्रिय भावेंद्रिय और अंचेंद्री के विसियों को जीत कर जीतने कवाव क्लियर होगया अस्तिनासी से धिन जान कर शुद्ध ज्यान चेतना गुण से अधिक अधिक मतलव परिपूर्ण सुद्धात्मा को मानता है यहाँ पर अधिक मतलव ज्यान जो है चेतना और उससे अधिक जो ग्यायक है ऐसा मानता है मानता मतलव सम्यदेशन जानता है मतलव सम्यक्षाडत्र, सुरी सम्यक्षाडर, सम्यक्षया नहीं और अनवव करता है, संचेतन करता है, व्यसी feeling करता है ग्याडЕТ। उत्तम सतद्राव, याएक हूँ, अभी ना से कूँ संचेतन, सम्यक्षयतन, चेतना विसेश पर याएजो चेतना है उमें ग्यायकू ऐसा अनुगव करें इसका नाम है सम्यक्चेतन संजेतना निवन्द पढ़ा होगा आपने उग्यान सबूब बाला कितने लोगों ने पढ़ लिया क्या बात है कितने खराव है हम और हमाई बात है कि तुम लोग ध्यान ही नहीं देते बाब इसमाने हैं गया आई इसलिए मुक्रेश भाई सामें बहुता की है दो तीन दिन बाग आपके हाथ में ज्यान दारा होगी सबके उस पर तर चर्चा होगी चेतन नहीं विन चेतना चेतन विनाना चेतना इसलिए है चेतना चेतन में ही तु जीतना प्रक्टे सुख संचेतना किंचितना होवे वेदना उसके मीनिंग लिखे है नीचे पहला चेतन का रथ क्या दूसरे का क्या संचेतना का रथ क्या लिखे इसलिए बैं टू थरी फूर तो ज्यायक में बुलाओ फिर हमें गाड़ी घेज देना भूजन मगरें नहीं करेंगे दतलक्षन चल रहे हैं चिंता मत करना पानी भी नहीं पिएंगे आप तो गाड़ी भीजके बुला लेंगे कितने मुझे तयाद हैं जवाब कीशा हो यह दिपकत है बड़े पर्टिशा इसलिए गुस्ता होते हैं पंडिशा बड़ी सब पढ़ारो विवस्ता तो बताओ हाथ की चक्की है की नहीं हम जिन पार्टे में बैठते हैं वो पुते नहीं होते हैं वो रंगी नहीं होते है की नहीं तुमाएं पास विवस्ता है नहीं है बड़ी साह जाओ समझ ना रही है बश्चे परमिष्टी को हिर्वे में बुलाना है तो उनकी स्वरुप को समझना पड़ेगा अत्रत्र अफ्तर अफ्तर इसलिए अज्यानी का जो कुछ है वो सब कूरा है जीरो है इसलिए जीरो है आगे देखो उस आत्मा को निष्चे सेवे सादू जितेंदरी कहते है जितने भी सम्यक्ष्टी ज्यानी धन्मात्मा है वो कहते हैं कि ये सेल जितेंदरी हो गया क्या कहा सीता जीदा जीद तीस नरग में गया गया पता है प्रक्वानियोग यहाना तो बोलो वो प्रतींदरी सीता जीदे जो जीदे वो तीसे नरग में गया और वो नार की नपूंसक नगन है मैं भो आपे काला रोकसाइद सरीर वाला अवस्था में तो रावण का जीद उससे कहा तुम नार की नहीं हो तुम आत्मा हो और वहीं पर उन्ले सम्मेट दसन ले लिया जावणने नरक में अज़े बही यह पता नहीं है प्रतीक पता है यह बात तो अब वो कौन हो गए जीद जितेंद्री हो गया जिन हो गया मुक्षमारगी हो गया सच्चा जिन हो गया सच्चा ज़री कौन रावण का जीद मतलब हो गया जिसमें बहाँ पर मैं गयाए कूं ऐसा जाना कौन हो गया यहां के जैन सा हुए की नहीं हुए जैन नहीं हो पा रहे गड़बड़ है मामला मिने नहीं बोलो अपना मैं कौन हूँ आत्मारगी हो अब यही तो जीते हैं मिरी जैन है लेकिन क्या करें वो असल में क्या है कि वो एक स्थाप में नहीं है न हम ने ज़रा से बदला तो ये भी बदल रहे हूँ सही ये अंपी अभी पक्क क्या करा रहे हैं बार बार संजय भैस्थाब आपके चार बच्चे हैं की पाच बोलो भार से बोलो अभी चार रहे की पाच घूमते नहीं है जोपी विरने नो है कोई नहीं है आप ये बोलो मैंने नर्णे किया है मैं हूँ छाथी ठोको जा रहा अपना आप अपना नर्णे बोलो बोलो मुसा जी कौन हो मित्यदिष्टी की सम्यदिष्टी यहां किये रहे हैं मैंने ग्यायक कब इस वाद किया है मैं सम्यक दिश्टी जूँ क्या कहा क्या कहा यहां यह कह रहे है यह तो बात अभी कार्जे चल रही है न कार्ज से यह तो ग्यानिक का विश्वास ही तो सम्यक दिश्टी नहीं तो दोनों बाते सक्त हो गई अरे वे ज्यानी कह रहा है यह सम्यक्रिस्टी है तो वो ज्यानी सब जीवों को जीव अनवब करते हैं कि सम्यक्रिस्टी देखो जीव अनवबते हैं लेकिन जिस जीवने अनवबा जीव तो उसे सम्यक्रिस्टी भी कहते हैं समझ में आ रही है क्यों नहीं आ रही उसका कारण है, क्योंकि अभी भी दोनों टाइम, दिने भक्ती, पूर्वक नहीं, समय से पहले नहीं, अभी भी कमी है, कमी आख की पढ़नती में है, जिन्वार्णी में नहीं है, रेख लेना है, जो बात ये बूल रहे हैं, लिखना पढ़ना भी भी समझना, पूछना, ये हैं, इसलिए कमी है, कि लिए अंतिन चर्चा, वे कौन जो निश्चे से निश्चे के ग्याता है, ये ज्ञनियों की बात है, जो निश्चे से निश्चे के ग्याता है, बे कहते हैं किस जीव ने भेद विज्ञान किया है ये सम्मेक दिस्टी है ये जिन है कौन कहते हैं जो निश्चे दे निश्चे के ग्याता है जो आपको ग्यायक भी जानते हैं और आपने ग्यायक का लुगब किया तो आप सम्मे ग्रिष्टी हो जितेंद्री जिन हो ैसा भी जानते हैं एक परिसंग है अलर्नी भाई साथ भी सुनाया है भरते जाल्ष में होगा सुनो ध्यान से बहुत मारमिक है यह जितेन जिजिनवाला कैसे वो कहते है अबदी यान है उतकुस्ट अबदी यान होता है तो वो कार्मन सरीट को मि देख लेता है क्या कहां? नोट कर लेना यह दिखते हैं वो तो वो हैं भरेज चक्रवर्थ वोन्ने व्यत्ती को देगा साम अन्लिवेक्ती को और उन्ने अवनियान से जाना किसको दर्सन मोय और अनतान वन्दी नहीं है उप्रकर्ती दिखती है नहीं है इसकी सत्ता में ओहू बुलाया गले लगाया यह हमाई भाई है कौन कौन भाई मतमस समझे है अम्भी सम्वेक्दिष्टी और किप्रसंग बुलाया सेर कौन है यह हमारा भाई है हाती कौन है जादु भाई मतलब वो हाती नहीं वो हाती सिखरजी के जंगल में था अरिविन मुली राज के बच्चन सुनकर इसने सम्मेसर ज्ञानचायद ले लिया था वो हाती कौन है तिसनकर परमात्मा का छूटा पुतर है क्या कहा गंदर बड़े पुत्र गोतम स्वामी बड़े पुत्र और वो छोटे पुत्र तो पुत्र पुत्र कौन हो गया आपस में गृणवर और गजराज कौन होग Śचा? गणवर और गजराज भाई भाई क्योंकि वो भी घ्याय का रवं रहे और यह भी घ्याय का रहे उनको तीन कसाह मिट गए उतना आनन्दे इसको एक मिटी इसन आनन्दे के रुखा है? और विसेज कहते हैं इस पर सनादी परिचेंदरियों के विसे कॉन है गे देखो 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 गे हैं और द्रवेंदریया एवं भावेंदरिया उन्ही की ज्यायक हैं यह वही है जो का हुगा सुनने ज्यांते अभी आगे लिखिये संकर दोस की बात है ये ऐसा ये जो जीव के साथ संकर संयोग संबन्द है वही दोस है मिलावाथ ठंडे पानी में गरम पानी मिला दिया सी दोस ने यौनी बन गई ये अनंद जीव उत्पन हो गई पता है आपको दही दूद्ध चावल दही दूद छाच में वे भब भाई नमकीन सेव डालके खा सकते हो कदे करे लोग खाला है हमने खा सकते हो खिचणी में दूद डालके खा सकते हो जैसे ही लार से मिले वो संकर्दोस जीवों की जिलपत्ती हो गई पापड खा सकते हो दूद के साथ गोरस लिखाए है गोरस बूल में दुदलका नकेला दही खाच नहीं गोरस दूद भी विसन वाली चीजों के साथ में दल वाली चीजों के साथ में नहीं संकर्दोस हो जाएगा मतला विष्टान से चल लाने हो का जीवों की उत्पत्ती होती है विष्टान लोट कर ले ना संकर्दोस के लिए जीवों की उत्पत्ती होती है जानने वाला ग्यान ग्यायक है और ये मेरे ये है क्या हो गया इसकी चर्चा विस्तार्जी चल चुकी पहले है बहुत विस्तार्जी चली थी वही दोस है उस दोस को ग्यायक हूं इस बल से जीतना सब्द क्या लेखा यहां पर परमसमादी परमसमादी करते है ग्यायक हूं ग्यानमस्थ हो यह यह परमसमादी है वही प्रथम निश्चे इस्तुती है ऐसा भावार्थ है कल 32 नम्मर गाथा ठीका पड़कर आना नीजे नीवी नीजे में